Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to do a quiz of class 5th maths chapter Smart Charts. Chapter मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ। हमने ncert के क्वेश्चंस भी कर चुके हैं हम लोग और वर्कशीट्स भी कर चुके हैं। सो होपफुली प्रीवियस वीडियोस आप सबने देख ली होगी और अगेन I am telling ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका। थ्रू आउट क्लास टेंथ ट्वेल्थ जब तक आप maths पढ़ेंगे तब तक एक चैप्टर maths में स्टैटिस्टिक्स जो Smart Chart में चीज़ें बताई गई है आपको वो हमेशा रहता है और इसका इंट्रोडक्शन फिफ्थ क्लास से है और बहुत अच्छा खासा इंट्रोडक्शन है। सभी जो चीज़ें हैं बेसिक आपकी बार ग्राफ हो चाहे पाई चार्ट हो चाहे आपका टेलीमार्क हो, ये आपको बता दिया गया है। और आप नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास की बुक्स भी ओपन करके देख लो, लास्ट चैप्टर जो होता है लास्ट या सेकेंड लास्ट वो आपका स्टैटिस्टिक्स होता है जिसमें आपको ये बार ग्राफ और यही सब चीज़ें देखने को मिलेगी। टेलीमार्क, इनफैक्ट टेली टेलीमार्क तो आपका नाइन्थ क्लास तक चलता है। तो बेटर रहेगा आप फिफ्थ में इस क्लास को अगर चैप्टर को अच्छे से करके चलेंगे, बेस आपका स्ट्रांग होगा तो नेक्स्ट जितनी भी क्लासेस आप पढ़ेंगे एटलीस्ट ये आपका चैप्टर अच्छा रहेगा और इसमें आप स्कोर अच्छा कर सकते हैं। ओके, तो पहले हम लोग देख चुके हैं, अब भी जब हम लोग QUIZ करेंगे तो मैं क्वेश्चंस वैसे तो पूछूंगी ही आपसे, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़े थोड़े हिंट्स भी देती जाऊंगी अगर किसी बच्चे को बाई चांस पहले नहीं समझ में आया तो। अभी आप देखेंगे हम लोग इसमें जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस इस चैप्टर से बन सकते हैं सभी टॉपिक्स के सभी questions we will cover in this video. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक ज़रूरी काम, अगर आप नए हैं चैनल पर तो देखिए वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो that जब नेक्स्ट टाइम कोई वीडियो आपकी क्लास की आती है तो आप उसको मिस ना करें। ओके, अब स्टार्ट करते हैं। पहले एक सिचुएशन है आपके लिए क्योंकि क्वेश्चन उसके बेसिस पर बनेंगे। Rajiv owns a food truck parked in centre of the city. Rajiv के पास एक फूड ट्रक है जो कि उसने सिटी सेंटर में पार्क किया हुआ है। He sells burger, pizza, hot dog and fried chickens. ये सब चीज़ें वो बेचता है जिनका नीचे आपको दी भी दिया भी हुआ है टेलीमार्क के साथ। The tally shows how much of each food items were sold on weekends. कितने बिके वो आपको इसमें दिया हुआ है। ऑब्जर्व द टेबल, टेबल को ऑब्जर्व करिए given below and answer the following question. और उसके बाद जो क्वेश्चंस आएंगे उनके आंसर्स आपको करने हैं। तो देखिए ये टेलीमार्क है, अभी मैं इसको स्टेबल भी कर दूंगी ऊपर, इसके बेसिस पर नीचे क्वेश्चन है। मैं आपको वर्कशीट में बहुत अच्छे से बता चुकी थी कि exam में जनरली जो टेलीमार्क आते हैं वो ऐसे नहीं आते, ncert में ऐसे दिए हुए हैं, आते हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन स्टैंडर्ड जो टेलीमार्क है आपके वो ये वाले होते हैं फाइव के लिए। और ये मैं आपको बता चुकी हूँ, अगर आपने वर्कशीट देखी है तो आपको ये पता होगा। और जब ये exam में आते हैं तो बच्चे जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं। पहले आप आंसर करिए, then मैं आपको थोड़ा सा हिंट्स इसमें दे दूंगी। चलिए पहला क्वेश्चन है आपका, how many pizza were sold. बताइए कितने पिज़्ज़ाज बिके हैं। आपके ऑप्शंस हैं A twenty six, B twenty nine, C thirty two या फिर D twenty four. This is question number one. Answer one.
ए बी सी डी जो भी आपको लगता है वो लिख लीजिए। मैं आपको एंड में बताऊंगी कि करेक्ट आंसर क्या है, सी या फिर डी। एक सेकेंड, मैं आपको टेबल ऊपर स्टेबल कर देती हूँ एक बार। ओके, बहुत बड़ा नहीं हो रहा है, पर चलिए पिज़्ज़ा का क्योंकि पूछा है मैं जूम करके पिज़्ज़ा ही दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, काउंट करिए और बताइए करेक्ट आंसर क्या है, 26, 29, सी 32 या फिर डी 24। लिख लीजिए आंसर 1 ए बी सी डी जो आपको लगता है सही है। पहले आप इस ये सारे आंसर करिए, then I tell you कि किस तरीके से इनको ढूंढना होता है। ओके, आंसर कर दिया होगा आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है which food item was sold the least. अब इसके लिए मुझे पूरा ही दिखाना पड़ेगा आपको। ये देखिए क्वेश्चन है कि कौन सा फूड आइटम लीस्ट यानी कि सबसे कम बिका है। लीस्ट और मोस्ट ये दो क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं। आपके ऑप्शन हैं A burger, B pizza, C hot dog, D fried rice, fried chicken sorry. Burger, pizza, hot dog या फिर फ्राइड चिकन। ओके, आंसर कर दिया होगा। आगे आते हैं, next question is third question है ये आपका, how many burgers were sold more than hot dogs. ये क्वेश्चन समझिए पहले तो। क्वेश्चन ये कह रहा है बर्गर कितने हॉट डॉग्स से बर्गर ज़्यादा बिके हैं। कुछ हॉट डॉग्स बिके हैं, कुछ बर्गर बिके हैं, बर्गर ज़्यादा बिके हैं। क्वेश्चन ये है कितने ज़्यादा बिके हैं। आपके ऑप्शंस हैं A ten, B nine, C eight, D eleven. Hint ये है, इस वाले में दे देती हूँ। बर्गर देखिए कितने बिके हैं, उसके बाद हॉट डॉग पूछा है, हॉट डॉग्स देखिए कितने बिके हैं। नंबर्स देख लीजिए, सपोज करिए बर्गर 20 बिके, हॉट डॉग 18, तो यानी कि कितने ज़्यादा बिके, सब्ट्रैक्ट करके आप बताएंगे कि कितने ज़्यादा बिके। आंसर will be 2। खैर यहाँ पर आंसर 2 नहीं है, आप देख के बताएंगे अपने आप ही कितने ज़्यादा है। ओके, आंसर अगेन कर दिया होगा अभी तक आपने। आगे आते हैं, next question is, okay, this is question number four, four, which I food item was sold the most. ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ, दो क्वेश्चन रिपीटेटिव रहते हैं exam में, लीस्ट और मोस्ट वाले। तो एक ही क्वेश्चन से 4 मार्क का ये मैंने पूछ लिया, वैसे भी ये क्वेश्चन 4 मार्क का ही आता है exam में, लास्ट क्वेश्चन होता है इस चैप्टर से। बताइए कौन सा फूड आइटम सबसे ज़्यादा बिका है, the most सबसे ज़्यादा। ऑप्शन है A pizza, B fried chicken, C hot dog या फिर D burger. Okay, next question is how many food items were sold in all. ये भी एक क्वेश्चन हमने देखा था वर्कशीट में भी और ncert के क्वेश्चंस में भी, रिपीटेटिव क्वेश्चन था, मोस्ट, लीस्ट और इन ऑल वाला क्वेश्चन। तो बताइए कि टोटल कितने फूड आइटम्स बिके हैं। आपके ऑप्शंस हैं A sixty, B fifty five, C sixty five या फिर डी सिक्सटी एट। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप कैलकुलेट कर लीजिए।
एक काम करिए, आप पॉज कर लीजिए यहाँ पर जितना भी टाइम आपको लग रहा है, उसके बाद रिज्यूम करके वीडियो आगे देखना। मैं इस पर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रुक सकती हूँ। हिंट दे देती हूँ अगर आपको नहीं आता है। इन ऑल में क्या होता है, सारे फूड आइटम्स निकालिए, कौन कितना बिका है। जैसे अगर मैं फ्राइड चिकन की बात करूं, अब ये देखिए ये इंपॉर्टेंट हिंट है। सपोज करिए मुझे देखना है फ्राइड चिकन कितना बिका है, तो आप जानते हैं इसमें वन टू थ्री फोर ये फाइव का सिंबल होता है, तो इसको आप ऐसे काउंट करेंगे। एक second, okay, this is five, this is five and these are two. तो five plus five plus two that means twelve fried chickens बिके हैं। ऐसे ही बर्गर निकालिए, पिज़्ज़ा निकालिए और हॉट डॉग्स निकालिए और फिर सबको ऐड कर दीजिए, simple. Okay, now next question. अब ये आपका क्वेश्चन यहाँ पर फिनिश होता है। Now this is your question number six. The following pie chart, आपको नीचे एक पाई चार्ट दिया हुआ है, ये डिपिक्ट कर रहा है distribution of favourite sports in a school. एक स्कूल में कितने बच्चों का कौन सा फेवरेट स्पोर्ट है, पहले आप इसको देखिए, फिर कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई हैं उसमें से बताना है आपको कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। चलिए पहले इसको एक बार देख लेते हैं। पाई चार्ट होपफुली आपको रीड करना आता हो। ये देखिए क्रिकेट है, ये वॉलीबॉल है येलो पार्ट, ये बास्केटबॉल है ग्रे पार्ट, और ये आपका फुटबॉल है। ओके, अब स्टेटमेंट्स देखिए क्या क्या है, इनमें से एक स्टेटमेंट सही है। पहली स्टेटमेंट है volleyball is most popular sport than any other sport. Volleyball सबसे पॉपुलर स्पोर्ट है, क्या ये सही है? या फिर बी ऑप्शन, ये ए ऑप्शन था आपका। And this is question number six, छठे क्वेश्चन का answer. Basketball is popular than football, क्या बास्केटबॉल पॉपुलर है फुटबॉल से, या फिर ये सही है बी, या फिर football is most popular, football सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, ये स्टेटमेंट सही है, या फिर cricket is most popular, cricket सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। फोर स्टेटमेंट्स हैं। क्या सबसे ज़्यादा स्पोर्ट वॉलीबॉल सबसे ज़्यादा पॉपुलर है या फिर बास्केटबॉल फुटबॉल से ज़्यादा पॉपुलर है? देखिए ये बास्केटबॉल है, ये फुटबॉल है, क्या ये बास्केटबॉल फुटबॉल से ज़्यादा पॉपुलर है, फुटबॉल सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, या फिर क्रिकेट सबसे ज़्यादा पॉपुलर है? A B C D, which statement is correct? Easy है I think. आगे आते हैं। This is question number seven. Fifth graders in a school took a vote of their favourite colour and graphed the result. Fifth class के बच्चों ने बताया कि उनका फेवरेट कलर कौन सा है। अगर 25 मोर स्टूडेंट्स चूज येलो, ध्यान से सुनना, येलो जो है वो 25 बच्चों ने ज़्यादा चुना है, which one will top the chart, yellow और ब्लू?
मतलब कि एक सेकेंड, कौन चार्ट टॉप करेगा उसके बाद? पहले तो आप इस चार्ट को देखिए, अगर 25 बच्चे और येलो चूज करें, यहाँ पर जितना ये ग्राफ है, अब ये ग्राफ 50 से थोड़ा सा नीचे है, 40 और इसके बीच में सपोज करिए 48 पर लग रहा है, अभी तो 48 है। अगर 25 बच्चे और येलो सेलेक्ट करते हैं, क्वेश्चन ध्यान से सुनना क्योंकि थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये था कि if 25 more students choose yellow, 25 बच्चे और येलो चूज कर ले तो इनमें से फिर कौन सा जो कलर है वो टॉप करेगा रिजल्ट को? क्या तब येलो टॉप करेगा या फिर ब्लू ही टॉप पे रहेगा या फिर कोई अदर कलर टॉप करेगा? इसका आंसर बताइए पहले आप, फिर मैं बताती हूँ। A B S C, which option is correct? Okay, answer कर दिया होगा आपने। अब ये देखिए यहाँ पर अभी ब्लू किस पे है? ब्लू है 60 और 50 और 60 के बीच में, यानी कि अप्रॉक्स 55 होगा। ये अभी कहाँ है? 50 से नीचे है लेकिन हाफ से तो ऊपर है, यानी कि 45 से तो ऊपर है लेकिन 50 से नीचे है, 48 मान लेते हैं इसको, 47 या 48 आप मान सकते हैं। अब 48 में येलो में अगर और 25 बच्चे आ जाए तो सोचिए वो 55 से ज़्यादा हो जाएगा या कम हो जाएगा। इसके अकॉर्डिंग आप आंसर चूज करिएगा अपना। होपफुली आप समझ गए होंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the following pie chart shows the favourite beverages of of a few teachers in a school. School में टीचर्स की फेवरेट बेवरेजेस कौन सी है वो आपको यहाँ पर इसमें दी हुई है पाई चार्ट में। आपको बताना है which beverage is least like, सबसे कम कौन सी बेवरेज को लाइक किया गया है। ये है आपकी पेय पदार्थ, यानी कि जो पीने वाली चीज़ें हैं, tea, coffee, cola, water, other. तो देखिए टी है ये वाला, कॉफ़ी है ये, कोला है ये, उसके बाद water is this and other कोई और भी हो सकता है, किसी का इन सब के अलावा कोई और आंसर है तो वो है ये। अब आप बताइए सबसे कम कौन सा है, पहले देख लीजिए फिर मैं आपको ऑप्शंस दिखाती हूँ। And this is question number eight, answer eight लिखिए और आंसर करिए। आपके ऑप्शंस हैं, होपफुली आंसर आप सबने देख लिया होगा। लीस्ट फेवरेट पूछा है, सबसे कम फेवरेट कौन सी है। आपके ऑप्शंस हैं ए कोला, क्या कोला सबसे कम है, या फिर टी सबसे कम है, या फिर वाटर सबसे कम है, या फिर लेमनेड सबसे कम है। लेमनेड आप कहेंगे ऑप्शन में ही नहीं है, ऑप्शन में नहीं है, यानी कि ये अदर वाला है। ओके, ए बी सी या फिर डी। एक बार फिर से ऑप्शंस दिखा देती हूँ आपको, ये दिखा देती हूँ, ये पाई चार्ट है आपका। ओके, आगे आते हैं ninth question, the following grades have been scored by students in mathematics test. Maths के test में ये स्कोर आए हैं बच्चों के। टिक द करेक्ट स्टेटमेंट, फिर इनके बेसिस पे कुछ स्टेटमेंट है, इनको देख लीजिए पहले तो ध्यान से।
पहले test में एक बच्चे के ए test हुआ तो इतने मार्क्स आए, बी हुआ तो इतने आए, C D A sorry A grade कितने स्टूडेंट्स के आए हैं, ये जहाँ तक इसकी हाइट जा रही है आपकी बार की, बी ग्रेड इतनों के आए हैं, सी ग्रेड इतनों के आए हैं, डी ग्रेड इतने के। आप जानते हैं मार्क्स की जगह कई बार आपको ग्रेड्स भी दे दिए जाते हैं। अब स्टेटमेंट्स देखिए क्या है। पहली स्टेटमेंट है only twenty student scored A, बीस बच्चों ने ए, बीस बच्चों को ए मिला है। क्या ए स्टेटमेंट सही है? अगर आपको लगता है तो अपना आंसर ए लिख लीजिए। Fifteen more students have scored B than A, B जो है वो ए से पंद्रह ज़्यादा बच्चों को मिला है, पंद्रह को मिला है ऐसा वो नहीं कह रहा है, बी ए से फिफ्टीन ज़्यादा स्टूडेंट्स को मिला है, क्या ये सही है? सी is least scored, सबसे कम बच्चों ने सी ग्रेड अटेन किया है, या फिर ये सही है? तीन ही ऑप्शन है इसमें, बताइए कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है इनमें से। This is question number nine. क्या बीस बच्चों ने ए ग्रेड, बीस बच्चों को ए ग्रेड मिला है? क्या पंद्रह ए से पंद्रह ज़्यादा को बी मिला है, या फिर सी सबसे कम बच्चों ने स्कोर किया है? ओके, नेक्स्ट डी को ऑप्शन को छोड़ दीजिए आप। The following bar graph depict the birthday of student by month in school. एक स्कूल में अलग अलग मंथ के अकॉर्डिंग आपको बच्चों के बर्थडेज दिए हुए हैं, करेक्ट स्टेटमेंट बताइए कौन सी है। देखिए पहले तो इनको देख लीजिए कि किस दिन क्या है। इसको मैं एक सेकेंड वो कर देती हूँ आपके लिए, ऊपर स्टेबल कर देती हूँ, फिर स्टेटमेंट्स रीड करती हूँ, या फिर मैं स्टेटमेंट और ये आपको साथ साथ दिखाती रहूँगी। ओके, अभी तक आपको ग्राफ दिख रहा है। पहली स्टेटमेंट है आपकी जनवरी हैज़ मिनिमम बर्थडेज, जनवरी में सबसे कम बच्चों के बर्थडे आते हैं, क्या ऐसा है? देख लीजिए बार आपको दिए हुए हैं, सबसे छोटा बार जिसका होगा वही सबसे कम बर्थडे होंगे। क्या जनवरी का सबसे छोटा बार है, या फिर birthday in June are less than that of October, June के बर्थडे अक्टूबर के बर्थडे से कम है, क्या ये स्टेटमेंट सही है? जो सही है वो आपका आंसर होगा। थर्ड स्टेटमेंट है आपकी birthday in June are more than in March and April combined. Okay, March और अप्रैल के बर्थडे अगर आप कंबाइंड भी कर दे तो भी जून में ज़्यादा बर्थडेज हैं। कहने का मतलब है मार्च के बर्थडे कितने हैं? दो बच्चों के हैं, ये देखिए, और अप्रैल के बर्थडे हैं I think दो और चार के बीच में तीन बच्चों के, टू प्लस थ्री से ज़्यादा जून अकेले में बर्थडे हैं। क्या ये सही है? या फिर लास्ट स्टेटमेंट है आपकी March has minimum birthdays, March यहाँ पे आपको दिख रहा है मार्च में सबसे कम बर्थडेज हैं। ए, बी या फिर C, which statement is correct? Okay, eleventh question is if there are total hundred students, अगर ये स्टूडेंट्स इधर रह गया, अगर वहाँ इसमें टोटल हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं, पाई चार्ट जो शो कर रहा है, find approximately how how many students, ये इसके पीछे हो गया, how many students like cricket. सौ बच्चे हैं तो बताइए लगभग कितने बच्चों को क्रिकेट पसंद है। आपके ऑप्शंस हैं फिफ्टी, थर्टी या फिर ट्वेंटी।
आप आंसर करिए, फिर मैं हिंट देती हूँ। आंसर कर दिया तो वेरी गुड, नहीं तो पॉज कर लीजिए क्योंकि अब मैं हिंट बता रही हूँ आपको। अगर नहीं आता है आपको आंसर तो आप हिंट से आंसर करेंगे। देखिए अगर मैं कहूँ टोटल हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं और मुझे टेनिस के बच्चे निकालने हैं, मैं आंसर नहीं बता रही, क्रिकेट के पूछे गए हैं, टेनिस के बता देती हूँ। तो आप ऐसा सोचिए कि देखिए ये जो है आधे बच्चे फुटबॉल, क्रिकेट और फुटबॉल को मिला के हाफ हो रहा है ना, ये आधा सर्कल बन रहा है, यानी कि क्रिकेट और फुटबॉल को मिला के पचास बच्चे हैं, फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि हंड्रेड का हाफ फिफ्टी होता है। और टेनिस, हॉकी और स्क्वैश को मिला के फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं। अब अगर मैं इसका वन फोर्थ देखूं तो इतना होगा वन फोर्थ, आप जानते हैं ये क्वार्टर है इसका, फिफ्टी हंड्रेड का क्वार्टर कितना होता है पच्चीस। कहने का मतलब है टेनिस में पच्चीस से कम बच्चे हैं, पच्चीस से कम है, ये देखिए कितने कम है, थोड़े से कम है, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली बीस होंगे। ऐसे हम लोग फाइंड करते हैं लगभग वाले, ओके। जैसे कि फुटबॉल में देखिए वन फोर्थ से थोड़े से कम है तो फुटबॉल में भी अप्रॉक्स ट्वेंटी ही होंगे, ओके। तो अब आप बताइए क्रिकेट में कितने हो सकते हैं, क्या पचास हो सकते हैं? पचास तो लगभग हंड्रेड का हाफ हो गया, थर्टी हो सकते हैं या फिर ट्वेंटी हो सकते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन है आपका, which tally mark represent number eleven. इनमें से कौन सा टेलीमार्क है, ए बी सी या डी, जो इलेवन नंबर को रिप्रेजेंट करता है? ए ऑप्शन है आपका ये, बी दिस, इसको भूल जाइए बॉक्स ये कुछ नहीं है, करेक्ट आंसर के लिए था, सी दिस या फिर डी दिस, ये चार ऑप्शन है। इलेवन नंबर, इजी वन। चलिए आगे आते हैं, थोड़ा जल्दी करते हैं, बहुत लेंदी हो गई है video. Next is how many more children were absent on Friday than on Monday. कितने बच्चे ज़्यादा एब्सेंट है फ्राइडे को मंडे से? मंडे को देखिए कितने बच्चे एब्सेंट है, मैंने यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है लेकिन मैं हिंट ज़रूर दे देती हूँ आपको। आप ऐसे फाइंड करते हैं जैसे कि मान लीजिए मुझे ट्यूसडे में बच्चे देखने हैं कितने एब्सेंट है, तो ट्यूसडे के बार की हाइट देख लीजिए कहाँ तक है कॉरस्पॉन्डिंगली, यहाँ तक है, यानी कि ट्यूसडे को ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स एब्सेंट है। क्लियर है? तो आप मंडे के बार की हाइट देखिए कितने कितनी है, और उसके बाद फ्राइडे के बार की हाइट देखिए कितनी है, और उसके बाद बताइए कि फ्राइडे को मंडे से कितने ज़्यादा बच्चे एब्सेंट थे। आपके ऑप्शन हैं A fifteen, B ten, C five, D twenty. Next question is which animal is twenty two in number. एक इस जैसा मैंने कहा था सारे क्वेश्चन कवर करेंगे, अब तक हमने सिर्फ ये वाले टेलीमार्क किए हैं, तो ये वाले भी देख लेते हैं जो ncert में दिए हुए हैं। आप बताइए इनमें से कौन सा एनिमल बाईस है? कैट्स ट्वेंटी टू है, देखिए यहाँ पर ये कैट्स के टेलीमार्क है, डॉग्स ट्वेंटी टू है, रैबिट्स ट्वेंटी टू है, काउज ट्वेंटी टू है या फिर पैरेट ट्वेंटी टू है। इसका आंसर आप ऐसे लिखेंगे, आंसर फोर्टीन, जो भी आपका आंसर है। सपोज करिए आपने कैट्स लिखा है तो कैट्स लिख लीजिए आंसर में, मैं इसका आंसर एनिमल के नाम में ही होगा। आपको लगता है कि रैबिट्स हैं तो रैबिट्स लिख लीजिए, फिर फाइनल आंसर आपको पता लग ही जाएगा।
ओके, आंसर कर दिया होगा। Next is which telemark represents 18? Option A, B, C, D. कौन सा टेलीमार्क इन चारों में से 18 नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है? ये टेलीमार्क आपको रीड करने आते हैं? नहीं आते तो एक सेकेंड हिंट बता देती हूँ मैं। देखिए सपोज करिए आपको ये वाला बताना है, ये होता है 5 के लिए क्योंकि इसमें 5 लाइन से मिलके बना है, 1 2 3 4 and 5। Okay, so this is 5 5 5 5, और ये इसमें कितनी स्ट्रेट लाइन्स है, 1 2 3 एंड 4, तो ये है 4, तो यानी कि 5 5 10 5 15 5 20, 20 प्लस 4 इज 24। तो चलिए डी ऑप्शन तो मैंने ही बता दिया नहीं है क्योंकि इसमें 24 है। Okay, next question is the bar given shows number of books borrowed from school library in a certain week. देखिए ये एक बार ग्राफ आपको दिया हुआ है, एक लाइब्रेरी से कितनी बुक बोरो की गई किसी हफ्ते में, मंडे को कितनी की गई ये उसका बार है, ट्यूसडे का बार है, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे। ओके, आपका क्वेश्चन है how many books were borrowed on Friday. बताइए कि फ्राइडे को कितनी बुक्स बोरो की गई। आपके ऑप्शंस हैं A sixty, B forty, C fifty five, D fifty. Hint ये है, अगर मैं पूछूं कि वेडनेसडे को कितनी बुक बोरो की गई तो ये वेडनेसडे का बार है। वेडनेसडे का बार देखिए कितनी हाइट तक जा रहा है, ये जा रहा है आपका 30 तक, है ना, यहाँ तक जा रहा है और ये नंबर 30 है, ये वाली जो लाइन है, तो यानी कि वेडनेसडे को 30 बुक बोरो की गई। ओके, अब आप बताइए फ्राइडे को कितनी की गई अगर आपने पहले आंसर नहीं किया था। Seventeenth question is which is a bar drawn usually using vertical bars. Sorry, कौन सा ग्राफ का नाम बताइए, उस ग्राफ का नाम जो कि वर्टिकल बार्स, वर्टिकल मतलब होते हैं सीधे ऐसे बार, इनका नाम मैंने आपको बताया था। देखिए बार ग्राफ में ये जो होते हैं इनको हम लोग बार बोलते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि कौन सा ग्राफ है जिसमें आप लोग बार्स यूज करते हैं ऐसे, क्या इसका नाम बार ग्राफ है, क्या इसका नाम लाइन ग्राफ है, क्या इसका नाम पिक्टोग्राफ है या फिर पाई ग्राफ है। किस ग्राफ में, ग्राफ का नाम बताइए जिसमें वर्टिकल बार्स होते हैं, bar graph, line graph, pictograph, pie graph. ये जो चारों ग्राफ है इनमें से एक में आप जानते हैं बार्स यूज होते हैं, एक में सर्कल यूज होता है, एक में लाइन यूज होती है, नाम आप जानते होंगे, एक में पिक्चर्स यूज होती है। तो सबके अलग-अलग तरीके से डेटा को रिप्रेजेंट करने के तरीके हैं डिफरेंट ग्राफ्स के। आगे आते हैं, next question is eighteenth question, information showed in circle. मैं आपको दिखा चुकी हूँ सर्कल में जो इन्फॉर्मेशन होती है कि ये इतने बच्चों को पसंद है, ये इतने बच्चों को पसंद है, अलग-अलग, इसे हम लोग क्या कहते हैं। आपके ऑप्शंस हैं bar graph, line graph, pictograph या फिर पाई ग्राफ। चार्ट कर लीजिए इसको। जिसमें सर्कल में इंफॉर्मेशन शो होती है जिस ग्राफ में, उसे आप बार ग्राफ कहते हैं, लाइन ग्राफ कहते हैं, पिक्टोग्राफ कहते हैं या फिर पाई चार्ट कहते हैं।
Okay, next question is, her type के क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, लेकिन ये लाइन ग्राफ का क्वेश्चन बचा था। I don't think कि ये वर्कशीट में भी कवर हुआ था, जबकि ncert में लास्ट क्वेश्चन है, तो इसलिए मैंने QUIZ में डाल दिया है। Find earning on Tuesday, important question, मतलब ये नहीं ऐसा क्वेश्चन, अ, ग्रा-, आपका लाइन ग्राफ वाला पूछ लिया जाता है। ट्यूसडे में बताइए कितनी अर्निंग हुई है। आपके ऑप्शन हैं 300, 500, 450, 350। आंसर बताइए, then मैं हिंट देती हूँ आपको। ओके, मैंने ट्यूसडे में पूछा है, मैं आपको फ्राइडे का आंसर बताती हूँ। देखिए, अगर मैं पूछूँ आपसे फ्राइडे को कितनी अर्निंग हुई है पर्सन की, तो फ्राइडे के ऊपर देखिए पॉइंट कहाँ पर लगा हुआ है, पॉइंट लगा हुआ है यहाँ पर। अब ये कौन सा नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि अर्निंग्स इधर दी हुई है। ये जो नंबर है ये 600 और 700 के बीच में है। देखिए अगर ये पॉइंट यहाँ पर होता, ब्लू पॉइंट, एक सेकेंड, अगर ये ब्लू पॉइंट नीचे होता यहाँ पर तो 600 अर्निंग होती, ऊपर होता तो 700 होती। ये इनके बिल्कुल बीच में आ गया, यानी कि फ्राइडे को कितनी अर्निंग हुई है, 600 और 700 के बीच का नंबर, यानी कि 650। ओके, अगर मैं आपसे थर्सडे को पूछूं तो थर्सडे में कितनी अर्निंग हुई है, ये वाला पॉइंट यहाँ पर है, ये कौन सी किसकी लाइन है, ये लाइन 400 की है, यानी कि 400 रुपये अर्न किए हैं उसने फ्राइडे को। वेडनेसडे का पूछूं अगर मैं आपसे, ट्यूसडे का तो आपसे पूछा ही हुआ है, अगर मैं मंडे का पूछती हूँ तो मंडे को 300 है। अब आप ट्यूसडे का बता सकते हैं easily. Next question, this is your last question. काफ़ी क्वेश्चंस हो गए हैं इस चैप्टर से, 20 मार्क्स की वो हो गई है आपकी पूरी। What is other name of pie chart? Pie chart का दूसरा नाम बताइए क्या है। आपके ऑप्शंस हैं A chapati chart, B pizza chart, C coin chart, D bangle chart. Pie chart का एक और नाम है, उसे क्या कहते हैं, जो ncert में जो नाम यूज किया हुआ है। आपके ऑप्शंस हैं chapati chart, pizza chart, coin chart, bangle chart. Okay, और ये है आपके आंसर्स। अब जहां आपने आंसर्स लिखे हैं ओपन कर लीजिए। सच में काफ़ी लंबी QUIZ हो गया, I think दो पार्ट इसके बनाने चाहिए थे, but still. Question number first का आंसर है B, second C, third C, fourth A, fifth A, sixth B, sixth D, sorry, seventh A, eighth C, ninth B, tenth C. Eleventh question का आंसर है बी, ट्वेल्थ का आंसर है सी, थर्टींथ बी, फोर्टीन्थ का आंसर है काउस, जहाँ पे मैंने आपसे एनिमल का नाम पूछा था। फिफ्टीन का आंसर है B, sixteenth A, seventeenth A, eighteenth D, nineteenth C और ट्वेंटियथ क्वेश्चन का आंसर है ए। अब दो तीन काम आपको करने हैं। सबसे पहले तो 20 में से कितने मार्क्स आए हैं कमेंट सेक्शन में आप अपने नाम के साथ लिखेंगे। कोई क्वेश्चन रॉन्ग है अगर तो बैक जाके, मान लीजिए फिफ्टींथ रॉन्ग है, बैक जाके एक बार वीडियो में देख लीजिए कि फिफ्टींथ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या था जो आपका गलत हुआ है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, Share this video with your friends also, because आपको भी थोड़ा सा पता लगेगा उनकी कितनी प्रिपरेशन है। और इस लॉकडाउन में हमें we have to spread the education, जो कि बहुत ज़रूरी है। आप स्कूल नहीं जा रहे और कहीं ऐसा ना हो कि आप सिक्स क्लास में जाए तो आपको कुछ समझ ही ना आए वहाँ पर, थोड़ी अपनी तैयारी करते रहिए साथ साथ। And if you think you have learn something new और you like the video तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए। And thank you so much. Next video का वेट करिएगा।